Hello friends, welcome to our YouTube channel JK commerce classes. आज हम बात करेंगे एरिक एरिक्सन के साइकोसोशल थ्योरी के बारे में, मनोसामाजिक सिद्धांत के बारे में। एरिक्सन जो हैं उन्होंने विकास के आठ चरण दिए थे जो कि जीवन भर क्रमानुसार चलते हैं और प्रत्येक चरण में एक विकासात्मक मानक होता है जिसको पूरा करने में कुछ समस्याएं आती हैं और उन समस्याओं का समाधान जितना जल्दी कर लेते हैं विकास उतना ही बेहतर होता है। एरिक्सन को ईगो साइकोलॉजिस्ट अहम मनोवैज्ञानिक के रूप में भी जानते हैं, इसके नाम से भी वो प्रसिद्ध हैं। एरिक्सन का जो थ्योरी है वो व्यक्तित्व के विकास में सामाजिक एवं ऐतिहासिक कारकों की भूमिका को भी स्वीकार किया है, इसलिए इनके सिद्धांत को, इनके थ्योरी को हम मनोसामाजिक सिद्धांत के नाम से भी जानते हैं, साइकोसोशल थ्योरी के नाम से भी जानते हैं। तो आइए हम जानते हैं एरिक्सन के बारे में कुछ बातें। एरिक्सन का जन्म 15 जून 1902 में जर्मनी में हुआ था और इनको अमेरिका और जर्मनी का नागरिकता प्राप्त था और डेवलपमेंटल साइकोलॉजिस्ट थे, इनका फील्ड डेवलपमेंटल साइकोलॉजी था और ये सोशल डेवलपमेंट के लिए जाने जाते हैं, उस थ्योरी के लिए जाने जाते हैं। और इनको अवार्ड मिला था 1970 में पुलित्जर प्राइज़ और नेशनल बुक अवार्ड। और इनकी मृत्यु 12 मई उन्नीस सौ चौरानवे में हो गई थी। उस समय इनकी आयु, इनकी एज 91 थी, इक्यानवे वर्ष थी। एरिक्सन के मनोसामाजिक अहम विकास की अवस्थाओं की कुछ विशेषता है, जिसमें फर्स्ट है संक्रांति। संक्रांति जो है वह जीवन का एक ऐसा टर्निंग पॉइंट होता है जो उस स्थिति में व्यक्ति की जैविक परिपक्वता और सामाजिक मांग दोनों के बीच अंतःक्रिया होता है, उसके कारण उत्पन्न होता है, उसे संक्रांति कहते हैं। सेकंड है, प्रत्येक मनोसामाजिक संक्रांति में एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव एलिमेंट्स दोनों विद्यमान रहते हैं, दोनों ही शामिल रहते हैं। जैविक परिपक्वता और नई सामाजिक मांगों के कारण दोनों में प्रॉब्लम होता है, द्वंद्व होता है। इस द्वंद्व से बाहर निकलने के लिए व्यक्ति स्वस्थ रूप से विकसित होता है। समस्या का समाधान नहीं होता है तो विकास अवरुद्ध हो जाता है और व्यक्तित्व संबंधी कई विकार उत्पन्न हो जाते हैं। एरिक्सन की थ्री आर है, प्रत्येक अवस्था में थ्री आर होती है। फर्स्ट है रिचुअलाइजेशन, सेकंड है रिचुअल और थर्ड है रिचुअलिज्म। तो रिचुअलाइजेशन को हिंदी में कर्मकांडता भी बोलते हैं। समाज के व्यक्तियों के साथ जो भी सांस्कृतिक रूप से स्वीकार किए गए तरीके से व्यवहार होता है या अंतःक्रिया होता है, उसे करना ही रिचुअलाइजेशन होता है। रिचुअल कर्मकांड वयस्क लोगों के समूह द्वारा बार बार घटित होने वाली जो मुख्य घटनाएं हैं उनको दिखाने के लिए किए गए कार्य रिचुअल होता है, कर्मकांड। थर्ड है कर्मकांडवाद, रिचुअलिज्म। कर्मकांडता में, रिचुअलाइजेशन में जो विकार उत्पन्न होता है उसे एरिक्सन ने कर्मकांडवाद, रिचुअलिज्म का नाम दिया है। इसमें व्यक्ति अपने ऊपर ध्यान केंद्रित करता है, सेल्फ सेंटर्ड होता है।
एरिक्सन के आठ स्टेजेस, आठ अवस्थाएँ ये निम्न प्रकार हैं, इसे हम आगे डिस्कस करेंगे। फर्स्ट है ट्रस्ट वर्सेस मिसट्रस्ट, विश्वास बनाम अविश्वास। ये इन्फेंसी पीरियड होता है, जन्म से लेकर अठारह महीने तक के बच्चे इसमें शामिल होते हैं। इसे शैशवावस्था काल होता है ये। यह प्रथम अवस्था है। फ्रायड का जो मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत है उसकी जो फर्स्ट स्टेज है मुखावस्था, उससे ये बहुत सिमिलर है, समानता रखता है। ये इन्फेंसी पीरियड होता है। माँ के द्वारा जब भी बच्चे का पर्याप्त देखभाल किया जाता है, भरपूर प्यार दिया जाता है, तो उसमें धनात्मक गुण विकसित होता है। और यदि माँ द्वारा बच्चे का पालन पोषण नहीं होता है, बच्चे की अपेक्षा वो दूसरे कार्यों व व्यक्तियों को प्राथमिकता देती है, तो बच्चे में अविश्वास, हीनता, डर, आशंका, ईर्ष्या, ये सब नेगेटिव अहम गुण विकसित होता है। ट्रस्ट वर्सेस मिसट्रस्ट प्रॉब्लम का सॉल्व कर लेता है बच्चा, इस स्टेज को पार कर लेता है, तो उसमें एक आशा नामक मनोसामाजिक शक्ति विकसित होती है, होप वर्च्यू आती है। आशा यानी एक ऐसी समझ या शक्ति जिसके कारण बच्चे में अपने अस्तित्व, अपने स्वयं के सांस्कृतिक परिवेश को सार्थक ढंग से समझने की क्षमता विकसित होती है, आशा होता है। सेकेंड स्टेज है autonomy versus shame and doubt. Early childhood, इसमें 18 महीने से लेकर तीन साल तक के बच्चे आते हैं। स्वतंत्रता बनाम लज्जाशीलता। इसमें स्वतंत्रता का अर्थ यह नहीं है कि बच्चे को स्वतंत्र छोड़ दे, वो रोड में जाकर घूमे या कुछ भी करे, बल्कि यह है कि माता पिता अपने नियंत्रण में, अपने कंट्रोल में रखते हुए स्वतंत्र रूप से बच्चे को उसकी इच्छा अनुसार कार्य करने दें। अगर स्वतंत्र नहीं छोड़ा जाता है तो उसमें लज्जाशीलता आती है, शेम आती है और वह व्यर्थ ही अपने ऊपर शक करने लगता है, आत्महीनता का भाव उत्पन्न होने लगता है, मतलब शेम एंड डाउट वाली कंडीशन आ जाती है। इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बच्चा अच्छे से कर लेता है, ठीक ठीक कर लेता है, तो उसमें एक वर्च्यू आती है जिसका, जिसको इच्छा शक्ति कहते हैं, विल पावर कहते हैं। इच्छा शक्ति मतलब एक ऐसी शक्ति होती है जिसके कारण बच्चा अपनी रुचि के अनुसार स्वतंत्र होकर कार्य करता है, उसमें आत्मनियंत्रण, आत्मसंयम, सेल्फ कंट्रोल का गुण विकसित होता है। इस स्टेज में टॉयलेट ट्रेनिंग भी मिलती है, अगर वो ठीक से मिलती है तो उसका विकास अच्छे से होता है, और यदि खाना पीना सीखता है, टॉयलेट ट्रेनिंग अगर उसकी नहीं हो पाती है ठीक से, तो वो सेम एंड डाउट फील करता है। थर्ड स्टेज है initiative versus guilt, play age, चार से छः वर्ष तक के बच्चे इसमें आते हैं। खेल अवस्था इसे कहते हैं, पहल शक्ति बनाम दोषिता। इस स्टेज में बच्चा बोलना, चलना, दौड़ना ये सब सीख जाता है। वो खेलने कूदने, नए नए कार्य करने, घर से बाहर अपने पीयर्स ग्रुप के साथ, अपने नए साथियों के साथ नए जिम्मेदारियाँ निभाने में उसकी रुचि होती है। उन्हें एहसास होता है कि उनकी ज़िंदगी का भी कुछ लक्ष्य है जिसे हासिल करना है। पेरेंट्स के द्वारा अगर इस तरह के कार्य में भाग लेने से या सामाजिक कार्य में भाग लेने से उसे रोका जाता है या दंडित किया जाता है तो उसमें अपराध बोध की भावना होती है। वह उसकी प्रवृत्ति जो है निष्क्रिय प्रवृत्ति आ जाती है उसमें।
पेरेंट्स के द्वारा अगर इस टाइप के सोशल वर्क में या सामाजिक कार्य में भाग लेने से अगर उसे रोका जाता है या भाग लेने से उसे दंडित किया जाता है तो बच्चे में अपराध बोध की भावना आती है, वो गिल्ट फील करता है। इससे बच्चे में निष्क्रियता की प्रवृत्ति आ जाती है। अगर इस स्टेज में वह इस समस्या का समाधान ठीक ठीक कर लेता है तो उसमें एक पर्पस, उद्देश्य वर्च्यू डेवलप्ड होता है। नेक्स्ट स्टेज है fourth stage, industry versus inferiority, जिसके स्कूल एज भी बोलते हैं, स्कूल अवस्था, परिश्रम बनाम हीन भावना। इस स्टेज में बच्चा फर्स्ट टाइम स्कूल के माध्यम से औपचारिक शिक्षा, व्यवहार कौशल सीखता है, जिससे परिश्रम की भावना उसके में विकसित होती है। स्वयं की क्षमता पर वह किसी कारण अगर संदेह करता है तो उसमें आत्महीनता की भावना आती है, इन्फीरियरिटी की भावना आती है। इस समस्या का समाधान अगर कर लेता है तो उसमें सामर्थ्यता वर्च्यू डेवलप्ड होती है। Fifth stage, ego identity versus role confusion, adolescence, किशोरावस्था, अहम पहचान बनाम भूमिका संभ्रांति। इस स्टेज में दो सामाजिक पहलू विकसित होता है। पहला कि अहम पहचान नामक पॉजिटिव पहलू और दूसरा भूमिका या पहचान संभ्रांति नेगेटिव पहलू। पॉजिटिव पहलू मतलब कि वो अपना पहचान बनाता है समाज में, और सेकंड कि वो अपना पहचान खोजता है कि मैं हूँ कौन। और इस स्टेज में जो वर्च्यू डेवलप्ड होती है वह फिडिलिटी, कर्तव्य निष्ठता का, और वह सोशल रिलेशनशिप बनाता है। एक फ्रेज है आइडेंटिटी क्राइसिस, पहचान का संकट, इसके जन्मदाता एरिक्सन ही हैं। नेक्स्ट स्टेज है sixth stage, intimacy versus isolation, early adulthood, तरुण वयस्कावस्था, घनिष्ठता बनाम विलंघन या विकृति। इसमें जो है व्यक्ति स्वतंत्र रूप से जीविकोपार्जन करना प्रारंभ कर देता है। समाज के जो सदस्य हैं, अपने पेरेंट्स, अपने भाई बहनों तथा अन्य रिलेटिव्स के साथ अपना घनिष्ठ संबंध स्थापित करता है। व्यक्ति अपने आप में ही खोए रहने के कारण संतोषजनक संबंध कायम नहीं कर पाता है, तो उसमें आइसोलेशन की स्थिति आ जाती है। आइसोलेशन की मात्रा अगर ज़्यादा हो जाती है तो मनुष्य के या व्यक्ति के व्यवहार में मनोविकार या गैर सामाजिक हो जाता है, उसमें मनोविकार आ जाती है। इस समस्या का समाधान अगर वो कर लेता है तो उसमें लव वर्च्यू डेवलप्ड होती है, स्नेह आती है और उसे उत्तरदायित्व, उत्तम देखभाल, आदर भाव, स्नेह, ये सब डेवलप्ड होता है। Seventh stage, generativity versus stagnation, middle adulthood, मध्यवयस्कावस्था, जननात्मकता बनाम स्थिरता। इसमें व्यक्ति द्वारा अपनी भावी पीढ़ी के कल्याण के बारे में सोचता है और समाज को उन्नत बनाने के लिए प्रयास करता है, जिसमें भावी पीढ़ी के लोग रहेंगे उस समाज को उन्नत बनाने के लिए सोचता है और प्रयास भी करता है। जेनरेटिविटी का भाव उत्पन्न न होने पर उसमें स्टैग्नेशन की संभावना बढ़ जाती है, जिसमें व्यक्ति स्वयं की सुख सुविधाओं, आवश्यकताओं को ही प्राथमिकता देने लगता है।
इस स्टेज में जो वर्च्यू डेवलप्ड होती है वो है केयर, देखभाल नामक मनोसामाजिक शक्ति विकसित होती है। नेक्स्ट स्टेज है eighth stage maturity, ego integrity versus despair, परिपक्वता, अहम संपूर्णता बनाम निराशा। इस स्टेज में व्यक्ति सोचता है कि क्या मेरा अभी तक का जो लाइफ था वो मीनिंगफुल था। इस स्टेज को वृद्धावस्था की अवधि भी मानते हैं। इसमें व्यक्ति को अपने स्वास्थ्य, समाज एवं परिवार के साथ समायोजन, अपनी उम्र के लोगों के साथ संबंध स्थापित करना, ये सब चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। इस स्टेज में व्यक्ति भविष्य की ओर ध्यान न देकर अपने अतीत के सफलता असफलता का स्मरण करता है, याद करता है और उनका मूल्यांकन करता है। इस स्टेज में विजडम वर्च्यू डेवलप्ड होती है। यदि मनुष्य अपने जीवन के पहले देखता है, यदि मनुष्य असफलता और सफलता का अपने जीवन के पिछले दिनों को याद करके वह मूल्यांकन करता है, यदि उसे असफलता मिली होती है तो उसका जीवन भार स्वरूप होने लगता है और वह मानसिक विषाद से ग्रस्त हो सकता है। क्रिटिसिज्म, कुछ आलोचना भी हुई थी इनकी थ्योरी के, जिसमें फर्स्ट है ओवर ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच। उन आलोचकों का कहना है कि आवश्यकता से अधिक आशावादी दृष्टिकोण है एरिक्सन की थ्योरी में। सेकंड है कि just simplifying the theory of Freud. कुछ आलोचकों का मानना है कि फ्रायड का जो सिद्धांत था उसको मात्र एरिक्सन ने सरल किया है, अपना कोई नया सिद्धांत नहीं दिया है। थर्ड है लैक ऑफ एक्सपेरिमेंटल सपोर्ट, प्रयोगात्मक समर्थन का अभाव। आलोचकों का यह मानना है कि व्यक्तिगत निरीक्षण है एरिक्सन का इस थ्योरी में, कोई प्रयोग नहीं है तथ्यों पर, तो बायस्ड होने की संभावना अधिक है, प्रयोगात्मक समर्थन का जो है वो अभाव है। और भी इनके थ्योरी की आलोचना थी, जिनमें ये भी था कि अन, अंतिम जो मनोसामाजिक अवस्था की व्याख्या है वो अधूरी है और असंतोषप्रद है। Explanation of final psychosocial state incomplete and dissatisfied. ये थी एरिक एरिक्सन के साइकोसोशल डेवलपमेंट थ्योरी। यदि किसी भी स्टेज पे आपको डाउट हो, कहीं भी किसी भी टॉपिक में डाउट हो तो आप कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। हमारे YouTube channel JK commerce classes को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें एंड कमेंट्स में आप अपने डाउट्स पूछ सकते हैं और अगर कुछ सजेशंस हैं तो आप कमेंट्स में बता सकते हैं। Thank you.